के हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। लुईस इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना काफी समय से टॉपिक ड्यू चल रहा था, आज हम इस टॉपिक को बढ़िया से कवर करेंगे। लास्ट क्लास में आप लोगों ने जो है Chemical Bonding की स्टार्टिंग को बहुत अच्छे समझ लिया था और अब आप लोग जो है पांच लेक्चर पढ़ने के बाद आपको ये समझ में आ गया है कि बंध का निर्माण क्यों होता है। हर एक निकाय अपनी ऊर्जा को कम करने के लिए, खुद को स्थायी करने के लिए बंध बनाता है। अब सहसंयोजी बंध किस प्रकार बनते हैं, देखो आयनिक बंध का तो आपने बहुत डिटेल में अध्ययन कर लिया, फिर आपने ये भी पढ़ लिया कि आयनिक बंध के अंदर सहसंयोजी प्रवृत्ति होती है, फैजान के नियम का भी आपने बहुत डिटेल में अध्ययन किया। अब समय आ गया है कि हम लोग सहसंयोजी बंध जो है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, वो किस प्रकार बनता है, साझेदारी से बनने वाले बंध कैसे दिखते हैं, उन सब के बारे में अध्ययन करें। और उस राह में सबसे पहला टॉपिक जो आपके सामने है वो है आज का लुईस की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना। बहुत सिस्टमेटिक चलेंगे हम लोग। सबसे पहले आपको आज की क्लास में रूल बताऊंगा कि कौन-कौन से रूल की सहायता से आप किसी भी यौगिक का इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना आसानी से बना सकते हैं। फिर आपको मैं उस रूल की प्रैक्टिस करने के लिए आज टाइम दूंगा और कल की क्लास में हम इसके एडवांस पार्ट को डिस्कस करते हुए इस टॉपिक को अलविदा कहेंगे। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्वागत है आप सभी का। फटाफट से हेडिंग लगाएं इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना और एक एक करके हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे मोटी बात, आपको लुईस की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना पढ़नी है। एक बात ध्यान रखें, इसके कुछ पॉइंट्स हैं वो आपको याद रखने पड़ेंगे। सबसे पहला point number one, point number one ये है कि यहां जितनी भी संरचनाएं आप पढ़ोगे उन सभी संरचनाओं में सबसे पहली बात याद रखिएगा कि हमेशा बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेंगे। तो याद रखें, हमेशा बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों से हमें मतलब है, और बाह्यतम कोश जो होता है उसको सहसंयोजी कोश भी कहते हैं या फिर संयोजकता कोश भी कहते हैं, वैलेंस शेल भी कहते हैं, संयोजकता कोश।
तो संयोजकता कोश या फिर बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन ही इसके अंदर भाग लेंगे। इसके अलावा आपको किसी भी इलेक्ट्रॉन से कोई मतलब नहीं है। इस बात को आप अच्छे से हमेशा याद रखेंगे, राइट। पहली बात समझ में आ गई, बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेंगे। दूसरी बात यह है कि हर कोई तत्व ये कोशिश करेगा, हर कोई तत्व का जो परमाणु है, हर तत्व का परमाणु ये कोशिश करेगा, हर कोई तत्व इस दुनिया में उस तत्व का परमाणु ये कोशिश करेगा कि उसका अष्टक पूरा हो, अष्टक पूर्ण करने की कोशिश करेगा, ऑक्टेट कंप्लीट करने की कोशिश करेगा। मतलब अपने बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन करने की कोशिश करेंगे। तो जब भी हम इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाएंगे, हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमारी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना इस प्रकार की हो कि बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन रहें। इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना है कि बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन रखने हैं। हाँ, इसमें एक एक्सेप्शन है, इसमें एक अपवाद टाइप है कि हाइड्रोजन आठ इलेक्ट्रॉन के लिए नहीं करता, हाइड्रोजन दो इलेक्ट्रॉन के लिए करता है। तो हाइड्रोजन के केस में दो इलेक्ट्रॉन और आपके बाकी किसी भी तत्व के केस में आठ इलेक्ट्रॉन, ये चीज आपको लेकर के चलनी है हमेशा, ठीक है। उसके बाद इसको ही हम कहते हैं अष्टक नियम, octet rule कहते हैं इसको। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया सबको जितने बच्चे क्लास में हैं। तीसरा पॉइंट सुनो, तो पहला पॉइंट हो गया बाह्यतम कोश, दूसरा हो गया अष्टक पूर्ण। तीसरा कॉन्सेप्ट ये है कि जो केंद्रीय परमाणु होगा, अभी केंद्रीय परमाणु क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। वैसे केंद्रीय परमाणु का मतलब जो सेंटर में रहेगा, जब आप संरचना बनाओगे ना तो संरचना के सेंटर में आप एक परमाणु कहोगे, बाकी सारे उसके आसपास रहेंगे। तो जो केंद्र में है, सेंटर परमाणु है, केंद्रीय परमाणु के लिए octet rule या ऑक्टेट का नियम अनिवार्य नहीं है। बहुत महत्वपूर्ण बात है, अनिवार्य नहीं है। केंद्रीय परमाणु को इंग्लिश में बोलते हैं सेंट्रल एटम। तो जो आपका सेंट्रल एटम है ना, उसके लिए ऑक्टेट का रूल जो है, ऑक्टेट का नियम जो है अनिवार्य नहीं है। और यहाँ एक बात और ऐड कर लीजिए कि central atom Ca, central atom केंद्रीय परमाणु Ca के पास आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। तो जो आपका सेंट्रल परमाणु है बेटा, उसका गारंटी नहीं है कि उसके पास हमेशा आठ इलेक्ट्रॉन ही होंगे। सेंट्रल एटम के बारे में ध्यान रखें कि आपका सेंट्रल एटम जो है वो हमेशा हमेशा कोशिश तो ये रहेगी कि उसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन ही हो, कोशिश ये रहेगी कि उसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन ही हो, बट हाँ उसके लिए ऐसा कोई कंडीशन नहीं है, बाउंडेड नहीं है। आपके केंद्रीय परमाणु के पास आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। ठीक है, क्लियर है? ये ऑक्टेट का नियम है, अष्टक का सिद्धांत है। आगे बढ़ते हैं। अब केंद्रीय परमाणु कैसे सेलेक्ट करेंगे उसके बारे में बात करते हैं कि केंद्रीय परमाणु को कैसे सेलेक्ट किया जाएगा। केंद्रीय परमाणु सेंट्रल एटम को सेलेक्ट कैसे करते हैं, ठीक है, इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले सेलेक्ट करने का क्राइटेरिया यह है कि जो संख्या में सबसे कम हो वो आपका सेंट्रल एटम बनेगा। ये सबसे पहला क्राइटेरिया। जैसे CO2 है, मान लो आपका CO2 है, CO2 में संख्या में सबसे कम कौन है? कार्बन है। ऑक्सीजन दो है, कार्बन एक है, तो कार्बन बीच में रहेगा, ऑक्सीजन साइड में रहेगी। अपन देखें अमोनिया NH3, तो NH3 में सबसे कम कौन है? N है, तो N बीच में रहेगा, हाइड्रोजन साइड में रहेगी। CH4, CH4 में सबसे कम कौन है? कार्बन, तो कार्बन बीच में रहेगा, हाइड्रोजन साथ में रहेगी, साइड में रहेगी। तो कहने का मतलब यह है कि सेंट्रल एटम कौन होगा, एक एक करके समझ लो, आपको सब कुछ क्लियर होगा। सेंट्रल एटम कौन होगा बेटा, सेंट्रल एटम कौन होगा ये पता है किस बात पर डिपेंड करता है? सेंट्रल एटम वो होगा संख्या में सबसे कम हो। अगर संख्या वाले फैक्टर से आप नहीं जज कर पा रहे हो तो दूसरा फैक्टर है जिसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे कम हो, विद्युत ऋणात्मकता सबसे कम हो, वो भी सेंट्रल एटम बनने के रेस में आगे रहता है। जिसका आकार सबसे बड़ा हो, तीसरा फैक्टर है आकार, देख सकते हो आप, आकार सबसे बड़ा हो। तो सबसे पहले तो ये देखना है जिसका संख्या सबसे कम है, संख्या में सबसे कम है वो बन जाएगा सेंट्रल एटम, दिमाग लगाना ही नहीं है। संख्या वाले फैक्टर से नहीं कर पा रहे हो फिर विद्युत ऋणात्मकता पे आओगे, वहां चेक करोगे जिसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे कम है उसको आप सेंट्रल एटम बना दोगे। फिर आकार, आकार सबसे बड़ा हो, जिसका आकार सबसे बड़ा है उसको आप सेंट्रल नंबर बनाएंगे, सेंट्रल एटम बनाएंगे। उसके बाद ये भी नहीं हो रहा तो लास्ट है जिसका परमाणु क्रमांक सबसे ज्यादा हो, लास्ट एंड फाइनल, जिसका परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक सबसे अधिक हो। तो जिसका परमाणु क्रमांक सबसे अधिक होगा उसको आप सेंट्रल एटम की तरह ट्रीट करेंगे। क्लियर? पक्का? लिखते चलो सारे पॉइंट ताकि आपको दिमाग में रहें, एक एक पॉइंट को लिखते हुए चलो। सेकंड, इसमें एक और बहुत बड़ी बात है, हाइड्रोजन तथा फ्लोरीन कभी भी केंद्रीय परमाणु नहीं हो सकते। इसको आप बहुत बड़ी कंडीशन मान सकते हो कि भाई आपके हाइड्रोजन और फ्लोरीन जो हैं ये कभी भी केंद्रीय परमाणु नहीं हो सकते, कभी भी केंद्रीय परमाणु नहीं हो सकते। ठीक है। तीसरा, सभी कॉर्नर के परमाणुओं के लिए, सभी कॉर्नर के परमाणुओं के अष्टक, अष्टक बोले तो आठ इलेक्ट्रॉन, सभी कॉर्नर के परमाणुओं के अष्टक और हाइड्रोजन के केस में दो इलेक्ट्रॉन पूरे होने चाहिए। मतलब याद रखें, कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, बट जब आप इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना रहे होंगे, मैं भी प्रैक्टिस करवाऊंगा आपको, जब आप इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना रहे होंगे तो सभी कॉर्नर के जो परमाणु हैं उनके अष्टक पूरे होने चाहिए, और अगर हाइड्रोजन है तो दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, और हाइड्रोजन के अलावा कोई है तो बाकी सब में आठ इलेक्ट्रॉन के अष्टक में होना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर? बताओ यहां तक समझ में आ गया? दूसरी बात याद रखना बेटा, सभी कॉर्नर के परमाणुओं की बात चल रही है। चौथा, ये पॉइंट मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, एक बार और लिखवा रहा हूं। केंद्रीय परमाणु के पास आठ इलेक्ट्रॉन या उससे ज्यादा भी हो सकते हैं। आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा भी हो सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आठ इलेक्ट्रॉन ही हो, आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा भी हो सकते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा भी हो सकते हैं।
फिफ्थ पॉइंट, केंद्रीय परमाणु अपनी अधिकतम, ये पॉइंट आपको जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे समझ में आएगा, अभी लिखते चलो। केंद्रीय परमाणु अपनी अधिकतम सहसंयोजकता में होने की कोशिश करता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि केंद्रीय परमाणु हमेशा ये कोशिश करता है कि वो अपनी अधिकतम सहसंयोजकता में रहे, उसकी हमेशा कोशिश रहती है कि वो अपनी अधिकतम सहसंयोजकता में रहे। अब किस किस की अधिकतम सहसंयोजकता क्या क्या होती है वो मैं आपको समझा देता हूं, ध्यान से सुनते जाइए, लिखते जाइए। ऑक्सीजन की अधिकतम सहसंयोजकता दो होती है, तो वो दो में रहने की कोशिश करता है। लिख लो, जब समय आएगा तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा इस पॉइंट का मतलब क्या है। आपका जो सल्फर है वो छह में रहने की कोशिश करता है, नाइट्रोजन पांच में रहने की कोशिश करता है, पर नाइट्रोजन बंद केवल चार ही बनाता है। जब एग्जाम्पल आएगा तो मैं आपको समझाऊंगा कि क्या मतलब है इसका। फॉस्फोरस पांच में रहने की कोशिश करता है और कार्बन चार में रहने की कोशिश करता है। और सहसंयोजकता जिसको हम बोलते हैं कोवैलेंसी, इसका असली मतलब भी जब एग्जाम्पल आएगा तब मैं आपको क्लियर करूंगा। अभी काला अक्षर भैंस बराबर समझ करके पॉइंट्स लिख लीजिए। जैसे जैसे आप भविष्य में या आज की क्लास में प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे सारे टॉपिक आपको बहुत अच्छे से क्लियर होंगे। बट सबसे पहले याद रखें कि आपका काम है सेंट्रल एटम को पकड़ना। सबसे पहले आप इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाने के लिए अपने केंद्रीय परमाणु की पहचान करेंगे। बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन जो है हमें हमेशा काम में लेने, बाह्यतम कोश के अलावा किसी और इलेक्ट्रॉन के बारे में विचार नहीं करना है। उसके बाद दूसरी बात, अष्टक पूर्ण करने का प्रयास हमेशा रहना चाहिए। हमें आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, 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 किसी भी हालत में आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। हाइड्रोजन है तो चल जाएगा, उसके केस में हमें केवल दो इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है। केंद्रीय परमाणु के लिए ऑक्टेट का नियम अनिवार्य नहीं है। केंद्रीय परमाणु जो है उसमें आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। अभी प्रैक्टिस करेंगे, आपको मस्त समझ में आएगा। नेक्स्ट पॉइंट, अब आप केंद्रीय परमाणु की पहचान कैसे करेंगे? तो केंद्रीय परमाणु के लिए संख्या में सबसे कम है वही केंद्रीय परमाणु है। ऐसे नहीं पकड़ पा रहे हो तो विद्युत ऋणात्मकता में सबसे कम है वही केंद्रीय परमाणु है। ऐसे भी नहीं पकड़ पा रहे हो तो आकार जिसका सबसे कम है, सबसे बड़ा है सॉरी, वो केंद्रीय परमाणु है। ऐसे भी नहीं पकड़ पा रहे हो तो जिसका परमाणु क्रमांक सबसे बड़ा है वो आपका केंद्रीय परमाणु है।
एक और बहुत बड़ी बात, हाइड्रोजन और फ्लोरीन, हाइड्रोजन एंड फ्लोरीन, ये दोनों कभी भी केंद्रीय परमाणु नहीं हो सकते, ये कभी भी केंद्रीय परमाणु के रूप में दिखाई नहीं देंगे। जो कॉर्नर के परमाणु हैं उन सबके अष्टक पूरे होने चाहिए किसी भी हालत में। दूसरा, आपके केंद्रीय परमाणु अपनी अधिकतम सहसंयोजकता में रहने का प्रयास करता है, जैसे ऑक्सीजन दो, सल्फर छः, नाइट्रोजन पाँच, फास्फोरस पाँच, कार्बन चार। नाइट्रोजन की सहसंयोजकता पाँच पर बंध वो केवल चार ही बनाता है। इस बात को मैंने नोट करवा दिया, समय आने पर अपन इस बात की प्रैक्टिस करेंगे। अब मुझे लगता है कि हमें हमारे क्वेश्चंस को स्टार्ट करना शुरू करना चाहिए, क्योंकि आप क्वेश्चंस करेंगे तो आपको बेहतर समझ में आएगा। इससे पहले एक और दो पॉइंट है वो समझाता हूँ। यदि यौगिक पर, जैसे मान लीजिए कोई यौगिक है आपका, जैसे एच थ्री ओ प्लस है, एन एच फोर प्लस है, किसी यौगिक पर धनावेश है तो वह धनावेश सदैव केंद्रीय परमाणु पर होगा, सदैव केंद्रीय परमाणु पर होगा। बेटा बात यह है कि यदि किसी भी यौगिक के ऊपर आवेश आपको दिखाई दे रहा है तो वो आवेश किसके ऊपर होगा? हमेशा केंद्रीय परमाणु के ऊपर होगा। जैसे फॉर एग्जांपल NH4 plus आपने देखा तो NH4 plus में केंद्रीय परमाणु कौन है? नाइट्रोजन। क्यों? क्योंकि हमने अभी टेक्निक समझी, जो संख्या में सबसे कम है वही केंद्रीय परमाणु है। तो संख्या में सबसे कम कौन है? नाइट्रोजन है। तो वही आपका क्या है? केंद्रीय परमाणु है। तो उसी केंद्रीय परमाणु के ऊपर अगर पूरे यौगिक पे प्लस है, जैसे ये NH4 plus है, तो पूरे यौगिक पर जो प्लस है वो एक्चुअल में वो प्लस किसके ऊपर होगा? केंद्रीय परमाणु के ऊपर होगा, राइट। और मान लीजिए यदि किसी यौगिक पर ऋणावेश है, लिखो, तो वह ऋणावेश कॉर्नर परमाणु पर होगा, वह ऋणावेश कॉर्नर परमाणु पर होगा, राइट। ऋणावेश है तो कॉर्नर परमाणु पर होगा और धनावेश है तो केंद्रीय परमाणु पर होगा। ये कहानी आपको समझनी है।